Pandey Bechan Sharma Ugra Hindi के प्रेमचंद युग के सबसे विवादास्पद, सबसे बदनाम, अक्खड़, अलमस्त, मनमौजी कथाकार Pandey Bechan Sharma Ugra. इनको याद कर रहे हैं Vishnu Prabhakar जी। उनकी मृत्यु के एक दिन बाद 1967 में, 1967 में Pandey Bechan Sharma Ugra जी की मृत्यु हुई। और उस मृत्यु के बाद Vishnu Prabhakar जी के मन में उस लेखक के प्रति जो भावना थी, जो संस्मरणात्मक यादें थी, वो इस लेख में झलकता है। और जैसे कईयों को पता है, Pandey Bechan Sharma Ugra की लेखनी की एक विशेषता थी, वो ये थी कि उनकी कहानी, उपन्यास, उनका लेखन मनोरंजक और उत्तेजनापूर्ण तो था ही, काफ़ी विभिन्न और विवादास्पद भी था। व्यंजनाओं, लक्षणाओं और वक्रोक्तियों से काफ़ी समृद्ध था। और कई आलोचकों ने, कलावादी आलोचकों ने उनकी कहानियों को अश्लील, घासलेटी और कलाविहीन घोषित किया। ऐसे थे Ugra. उनका नाम ही, उनका पेन नेम, जो जिस नाम से वो लिखते थे, वो ही Ugra रखा उन्होंने। उनकी भाषा में उग्रता झलकती थी। उग्र मतलब काफ़ी एक्सट्रीम, फियर्स या फिर कहें प्रोवोकेटिव, काफ़ी सटायरिकल भाषा जो उनके मुंह से निकलती थी वो आम बातचीत में हो या साहित्य में, काफ़ी उग्र थी। उन्होंने एक Ugra नामक पत्रिका का संपादन भी किया और उन्होंने अपना पेन नेम, तुलिका नाम Ugra भी रखा। देखते हैं Vishnu Prabhakar जी अपने इस संस्मरण में Pandey Bechan Sharma Ugra जी के व्यक्तित्व के किस पक्ष की ओर प्रकाश डालना चाहते हैं। उस दिन चिता पर रखे हुए उनके पार्थिव शरीर को अंतिम प्रणाम किया तो सहसा विश्वास नहीं आया कि वे अब फिर नहीं बोलेंगे। ऐसा लगा कि जैसे सो रहे हों। कुछ क्षण में उठ बैठेंगे और अपनी उग्र भाषा में भाषण देना आरंभ कर देंगे। मतलब कि जो व्यक्ति काफ़ी उग्र रूप से बातचीत करता था, वो आज उसके पार्थिव शरीर को देखकर ऐसा नहीं लगता, विश्वास ही नहीं हो रहा कि उनकी मृत्यु हो गई है। मुझे कई बार ऐसे लगा, Vishnu Prabhakar जी को कई बार ऐसे, कई बार ऐसे लगा कि वे अब उठ बैठेंगे और अपने उग्र भाषा में भाषण देना आरंभ कर देंगे।
उग्र जी का व्यक्तित्व असामान्य था। वह कभी भी भीड़ में एक बनकर नहीं रहे। देखो, भीड़ में चलना आसान काम है, बस भीड़ के साथ चलते जाओ, लेकिन जो अलग तरह से सोचता है वो भीड़ से अलग अपनी लीक पर चलता है, दूसरों के बनाए लीक पर नहीं चलता। उनके अंतर्मन में कुछ ऐसी ग्रंथियां थी जो उन्हें सदा उद्वेलित और असंयत बनाए रखती थी। यदि वह लीक पर चलते तो उग्र कैसे होते। अब Vishnu Prabhakar जी को लगता है कि उनके अंतर्मन में, Bechan Sharma Ugra जी के अंतर्मन में कुछ ऐसी ग्रंथियां थी, उनका सोचने का एटीट्यूड कुछ ऐसा था कि उन्हें सदा उद्वेलित और असंयत बनाए रखती थी। वे हमेशा लीक से अलग चलते थे। ये मुमकिन ही नहीं था कि उग्र जैसे व्यक्तित्व वाला व्यक्ति लीक पर चले या भीड़ में एक बनकर चले। उनसे मिलने से पूर्व मैं उनकी प्रतिभा का कायल हो चुका था। तब शायद विद्यार्थी ही रहा होऊंगा। दिल्ली की मारवाड़ी लाइब्रेरी में चंद हसीनों के खतूत पढ़ने बैठा तो पढ़कर ही उठा। चंद हसीनों के खतूत Bechan Sharma Ugra जी की एक काफ़ी फेमस नॉवल है। तो Vishnu Prabhakar जी उस नॉवल को पढ़कर इतने प्रभावित हुए कि पढ़ने बैठा तो पढ़कर ही उठा। पुस्तक बहुत बड़ी नहीं है, परंतु उसकी भाषा, उसकी शैली और उसके दर्द ने मेरे किशोर मन को अभिभूत कर दिया। काफ़ी बड़ा नॉवल तो नहीं था, लेकिन इतना टचिंग था, उसकी भाषा इतनी तीव्र थी और उसकी इमोशंस इतने तीव्र थे कि कंप्लीट कर कर ही Vishnu Prabhakar जी उठ पाए। तो ये एक उपन्यास की सक्सेस है कि कोई हाथ लेता है उपन्यास, कोई नॉवल पढ़ने आप बैठते हैं और आप अगर अपने बाकी सभी काम छोड़कर उस नॉवल को ख़त्म करके ही उठते हैं तो वो उपन्यास और उपन्यासकार का सक्सेस है। आज भी याद है कि मैं कई दिन तक भरा भरा रहा था, कई व्यक्तियों से उसकी चर्चा की थी। इस क्षण उसके शब्द मुझे याद नहीं हैं, लेकिन विभोरता की यह स्थिति आज भी अंतर्मन पर अंकित है। मुझे अब भी याद है जब मैंने चंद हसीनों के खतूत उपन्यास पढ़ा था तो मैं काफ़ी दिन तक भरा भरा रहा था, क्योंकि कहानी इतनी टचिंग थी, नॉवल इतना टचिंग था, उसकी कथा इतनी टचिंग थी कि मैंने उस नॉवल के बारे में कई व्यक्तियों से चर्चा भी की थी। और इस क्षण उसके शब्द मुझे याद नहीं हैं, लेकिन विभोरता की वह स्थिति आज भी अंतर्मन पर अंकित है। देखो, एक रचना कैसे एक पाठक को इतना प्रभावित कर गया कि Bechan Sharma Ugra जी की जो उपन्यास है चंद हसीनों के खतूत, उसे पढ़कर Vishnu Prabhakar का मन इतना विचलित हो गया, कई दिनों तक दिल भरा भरा रहा, कई लोगों से उसकी चर्चाएँ की। तो ये एक, एक नॉवल का सक्सेस कितना हाई है ये सूचित करता है।
कई वर्ष बाद जनवरी 1941 में घूमता घामता मैं इंदौर जा निकला। तब तक लिखने लगा था और उन दिनों इंदौर से प्रकाशित होने वाली वीणा हिंदी के तत्कालीन मासिकों में प्रमुख स्थान रखती थी। मेरी कहानियाँ उसमें प्रकाशित हो चुकी थी। श्री कालिका प्रसाद दीक्षित कुसुमाकर उसके संपादक थे। मैं उनसे मिलने के लिए वीणा के कार्यालय में गया। वहाँ किसी व्यक्ति ने मुझे बताया, दीक्षित जी तो आज नहीं आएंगे, उग्र जी यहीं पर हैं, उनसे मिल लो। अब देखिए, यूँ हुआ संयोगवश Vishnu Prabhakar जी की कहानियाँ उस समय एक काफ़ी चर्चित पत्रिका, एक जर्नल वीणा में छप गई थी और वे काफ़ी खुश थे इस बात से। और वीणा के संपादक कालिका प्रसाद दीक्षित कुसुमाकर से मिलने गए उनके दफ्तर में। वो दफ्तर कहाँ है? इंदौर में, 1941 की बात है। तो वहाँ जाकर पता चला कि जो संपादक है कालिका प्रसाद दीक्षित कुसुमाकर, वो तो नहीं है, लेकिन वहाँ एक व्यक्ति ने बताया कि उग्र जी यहीं पर हैं। उग्र जी उस समय काफ़ी फेमस थे एक नॉवलिस्ट के रूप में। तो विष्णु जी ने भी सोचा कि चलो उग्र जी से भेंट की जाए। काफ़ी एक्साइटेड हुए। मैं उत्फुल्ल हो उठा। अच्छा, उग्र जी यहाँ पर हैं। मैं काफ़ी एक्साइटेड हुआ क्योंकि उग्र जी इतने फेमस थे और उग्र जी की जो नॉवल है चंद हसीनों के खतूत मैंने पढ़ रखी थी, मुझे बहुत अच्छी लगी थी, तो मैं काफ़ी एक्साइटेड हुआ। आप किसी नॉवलिस्ट के नॉवल को पढ़ते हैं और आप जब उस व्यक्ति को आमने सामने पाते हैं तो काफ़ी एक्साइटेड हो जाते हैं, खास करके अगर आपको वो नॉवल काफ़ी टचिंग लगा हो तो। तो वह बोले, जी हाँ, वह पीछे के कमरे में ठहरे हुए हैं। मैं सहसा साहस नहीं बटोर सका और जब उनकी ओर चला तब भी शरीर में कंपन था। देखा कि समिति के विशाल प्रांगण में एक अपेक्षाकृत ठिगने कद का व्यक्ति तहमत लगाए जोर जोर से माली से कुछ कह रहा है। तब मेरी पहली मुलाकात उस समय Bechan Sharma Ugra जी से हुई। एक ठिगने कद का व्यक्ति है, ज़्यादा हाइट वगैरह नहीं है, ज़्यादा हाइट नहीं है उनका, और वे जोर जोर से कुछ माली से बोल रहे थे। बाल उसके कुछ लंबे हैं और उसने अपने दोनों हाथ पीठ पर बांधे हुए हैं। बार बार एक हाथ को तेजी से आगे बढ़ाता है और क्यारी की ओर इशारा करके माली से कुछ कहता है। अब देखो, पहली मुलाकात एक लेखक से हो रही है मेरी और मैं काफ़ी प्रभावित था उस नॉवल से, चंद हसीनों के खतूत। और चंद हसीनों के खतूत लेखक उपन्यासकार उग्र जी से मिलने जब मैं पहुंचा तो वहाँ क्या देखता हूँ कि उग्र जी के बाल थोड़े लंबे हैं, ठिकने कद के हैं और वो बड़े भारी शब्द में कुछ कह रहे हैं, माली को कुछ इंस्ट्रक्शन वगैरह दे रहे हैं, गार्डनर को जो है।
तो ये देखकर मैं जरा डर गया। डरते डरते पास पहुंचकर मैंने नमस्ते की। उन्होंने सहसा गर्दन उठाकर मेरी ओर देखा। मुख पर आवेश था, आंखें चढ़ी हुई थी। कुछ तलकी से पूछा, तुम कौन हो? अब देखिए, जब हम किसी साहित्यकार से मिलते हैं तो हम, हमें क्या लगता है कि काफ़ी पोलाइटली बात करेंगे वो, या फिर काफ़ी पॉलिश्ड होकर बात करेंगे, क्योंकि काफ़ी फेमस व्यक्ति हैं। उस समय Pandey Bechan Sharma Ugra जी की रचनाएं काफ़ी फेमस थी। तो वो समय था जब उस समय हिंदी साहित्य जगत में प्रेमचंद जी छाए हुए थे। लेकिन, लेकिन लोगों में ऐसी भी एक बातचीत थी कि वह युग प्रेमचंद जी का था, लेकिन लोक में उग्र की ही धाक थी। मतलब कि लोगों के मन में उग्र की रचनाएं काफ़ी पॉपुलर थी। युग चाहे प्रेमचंद जी का हो, प्रेमचंद जैसे, प्रेमचंद जी जैसे आपको पता है उपन्यास सम्राट हैं, एक युग ही हिंदी साहित्य का युग ही प्रेमचंद के नाम पर है। लेकिन वहीं उसी समय उनके समकालीन Pandey Bechan Sharma Ugra जी की रचनाएं काफ़ी फेमस थी, लोग उसे काफ़ी पसंद करते थे। और यहाँ देखो, मुझे देखते ही वो बोले, तुम कौन हो? मैंने झिझकते हुए अपना परिचय दिया, कहा, अभी सुना है कि आप यहाँ ठहरे हैं, इसलिए दर्शन करने चला आया हूँ। अब देखिए, मैंने डरते डरते साहस बटोर कर मैंने कहा कि मैंने सुना कि आप यहाँ ठहरे हैं तो मैंने सोचा आपके दर्शन कर लूँ। उन्होंने कहर भरी दृष्टि से मेरी ओर देखा और तीव्र स्वर में कहा, किस हरामजादे उल्लू के पट्ठे ने तुमसे कहा कि मैं हरामजादा उल्लू का पट्ठा यहाँ ठहरा हूँ? देखो, ये, ये Vishnu Prabhakar ने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि आप एक लेखक से मिलने जा रहे हैं और वो अचानक इस तरह की प्रतिक्रिया करे। कैसे कहते हैं उग्र जी कि किस हरामजादे उल्लू के पट्ठे ने, ऐसे गाली दिया कि किस हरामजादे उल्लू के पट्ठे ने तुमसे कहा कि मैं हरामजादा उल्लू का पट्ठा यहाँ हूँ। मैं तो एकदम अवाक रह गया, मतलब कि Vishnu Prabhakar एकदम चकित रह गए। इतनी प्रतीक्षा तो नहीं थी, इतना तो नहीं सोचा था। सुनकर मेरी क्या दशा हुई इसकी कल्पना ही की जा सकती है। घोर आर्य समाजी, ये Vishnu Prabhakar जी हैं जो काफ़ी आर्य समाजी हैं, काफ़ी अच्छे संस्कारों के हैं, सदाचार का उपासक थे और नौसिखिया लेखक। अब देखिए, Vishnu Prabhakar जी जो लेखक थे वो तो घोर आर्य समाजी थे, काफ़ी अच्छे संस्कारों वाले थे, काफ़ी अच्छी वाणी बोलते थे, सदाचार का उपासक थे और उन्हें कुछ सूझा नहीं कि क्या कहूँ क्या ना कहूँ। उन्होंने मानो मेरी स्थिति को भांप लिया, मन ही मन मुस्कुराए भी होंगे, बोले, अच्छा तो तुम वही विष्णु हो जो कहानियाँ लिखता है। उग्र जी मुस्कुराने लगे मन ही मन, क्योंकि उग्र जी समझ गए कि इस प्रकार गाली देने पर ये जो आया है Vishnu Prabhakar वो शायद डर गया। तो मन ही मन मुस्कुराए, बोले, अच्छा तो तुम वही विष्णु हो जो कहानियाँ लिखता है।
जी हाँ। तो मैंने कहा, हाँ जी हाँ, मैं वही विष्णु हूँ। लिखते रहो, ठीक है। देखो कैसे ठंडी सी प्रतिक्रिया की उन्होंने। हाँ अच्छा है, लिखते रहो, ठीक है। और फिर दो चार भारी भरकम गालियां देकर माली की ओर मुखातिब हो गए। अब देखिए मैं वहाँ खड़ा हूँ और मेरे सामने फिर दो चार गालियां माली को दी और माली की ओर मुखातिब हो गए। मैं जान बचाकर वहाँ से भागा। उनकी प्रतिभा का मैं तब भी कायल था, लेकिन मैं भाषा से सहमत नहीं हो सका। मुझे उनकी प्रतिभा के बारे में अच्छा ज्ञान था क्योंकि मैंने उनके उपन्यास पढ़ रखे थे, लेकिन उनकी जो भाषा है, जो उनके बोलने का तरीका है, बिन मतलब गाली देने का जो तरीका है, वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं था, मैं सहमत भी नहीं था। और मुझे लगा कि इस व्यक्ति के अंदर कुछ टूट गया है। तब मुझे एहसास हुआ कि ज़रूर इस व्यक्ति के अंदर कुछ टूट गया है और वह टूटन इसे काट रही है, वह उसे झेल नहीं पा रहा। ये व्यक्ति पर्सनली अच्छा भला आदमी है, लेकिन ये अंदर से टूट गया है, तभी तो ऐसे गालियां बक रहा है बिन बात की। गालियां उसी नपुंसक क्रोध का प्रतीक है। ये जो नपुंसक क्रोध है, उन्हें क्रोध आ रहा है अपनी परिस्थितियों पर, अपने, अपने समाज पर उन्हें क्रोध आ रहा है, शायद उसी की प्रतिक्रिया गाली के रूप में बाहर आ रही है। गालियां उसी नपुंसक क्रोध का प्रतीक है। आज भी मेरी यही मान्यता है। उनकी भाषा में जितना रोष आक्रोश था और वाणी में जितनी उग्रता और अभद्रता थी, अंतर में वह उतने ही दुर्बल थे और उस दुर्बलता को छिपाने के लिए ओझ की चांदनी चढ़ाते रहते थे। मैं उस दिन ये समझ गया कि ये, ये व्यक्ति जो उग्र है, जो बिन बात में गालियां देता है, अभद्र भाषा बोलता है, लेकिन जिसका साहित्य में अच्छी पकड़ है, ये ज़रूर अंदर से टूटा हुआ व्यक्ति है। तभी इसके अंदर से ये क्रोध एक नपुंसक के रूप में, नपुंसक आपको पता है ना, जो, अ, मेल भी ना हो फीमेल भी ना हो, तो ये क्रोध ऐसे आ रहा है क्योंकि बिन बात में गाली दे रहा है व्यक्ति। तो मैं समझ गया कि ये इसकी दुर्बलता है, ये अपनी दुर्बलता को छिपाने की कोशिश कर रहा है। शीशे पर चांदी चढ़ जाती है तो वह दर्पण बन जाता है। जैसे हम जो दर्पण होता है जिसमें हम मुंह देखते हैं, जो मिरर होता है, वो तो प्लेन ग्लास पर जब चांदी चढ़ा दी जाती है, सिल्वर कोटिंग कर दिया जाता है एक साइड में, तब जाकर वो मिरर बन जाता है। लेकिन उस दर्पण में आदमी अपने को ही देखता है और जैसा देखना चाहता है वैसा ही देखता है, असली रूप को नहीं देख पाता। अब मुझे भी ऐसे लगा कि ये जो उग्र जी हैं वो अंदर से टूटे हुए व्यक्ति हैं, उसके उनके अंदर काफ़ी बड़ा आक्रोश है समाज के प्रति, उनकी परिस्थितियों के प्रति। यहाँ मैं एक बात कहना चाहूँगी, ये परिस्थितियाँ हमें तभी समझ आएगी जब उनकी एक आत्मकथा है अपनी खबर, Ugra जी की, उसमें उन्होंने खुलकर लिखा है कि कैसे उनका जन्म गरीबी में हुआ। ये 1900 की बात है, 1900 की बात है। उनका जन्म कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश में, चुनार, मिर्ज़ापुर में। तो उस समय भयंकर भूख और दरिद्रता थी। ये ब्राह्मण पैदा हुए थे, लेकिन ऐसा था कि इनके परिवार के कई बच्चों की मृत्यु हो गई थी, अकाल मृत्यु, क्योंकि भूख के कारण। तो इनकी माँ ने इनको बेच दिया किसी दलित स्त्री को। देखिए, अक्सर तो उल्टा होता है, लेकिन इनके माँ ने, जो एक ब्राह्मण थी, उन्होंने इन्हें बेच दिया एक दलित स्त्री को, ऐसे उन्होंने अपनी आत्मकथा में कहा है। और इस बेचन, ऐसे बेचने, ऐसे बेचे जाने वाले बच्चों को बेचन कहा जाता है, तभी ये उनके नाम के साथ जुड़ गया, Pandey Bechan Sharma Ugra. तो जो व्यक्ति के, तो जिस व्यक्ति के नाम पे इस प्रकार का विशेषण लगा हो कि ये बेचन है, तो वो उग्र होगा ही ज़िंदगी में। तो उनके अंदर यही उग्रता बैठी हुई है, यही उन्हें कचोट रहा है, यही दुख उन्हें साल रहा है, जो गालियों के रूप में, जो नपुंसक क्रोध के रूप में बाहर आ रहा है। उसके बाद उनको खूब पढ़ा, उनके बारे में जाना, उनसे मिला, प्रशंसा और निंदा दोनों ही उनसे पाई, लेकिन अपनी राय बदलने का अवसर नहीं पाया। हमेशा यही लगा कि इस व्यक्ति को पारखियों ने पहचानने में गलती की है। और उसके बाद पहली मुलाकात तो उल्लू का पट्ठा वगैरह कहकर हो गया, लेकिन बाद में एक लेखक के रूप में मेरा और उनका मिलना कई बार हुआ। Vishnu Prabhakar और Ugra जी का मेल मिलाप होता रहा, कई बार हुआ। और हमेशा विष्णु जी को यही लगा कि इस व्यक्ति को पारखियों ने पहचानने में गलती की है। पारखी कौन है? जो सच्चा हीरा पहचानता है, मतलब कि जो कसौटी पर कस कर कसने के बाद सच्चे हीरे को पहचान लेता है। तो यहाँ पारखियों से मतलब है जो साहित्यकारों में जो आलोचक हैं। जब कोई साहित्यकार कुछ लिखता है, उसमें जो क्रिटिकल एनालिसिस करते हैं क्रिटिक्स, तो इन क्रिटिक्स ने Bechan Sharma Ugra जी को पहचानने में गलती की। यही Vishnu Prabhakar जी की राय है। और प्रतिक्रिया स्वरूप इसने अपनी उपस्थिति का अनुभव कराने के लिए इस अनगढ़ उग्रता को ओढ़ लिया है। अब इसके प्रतिक्रिया स्वरूप, चूंकि वो लिख रहे थे, अच्छा लिख रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ आलोचक उनके लेखन को घासलेटी साहित्य, अश्लील साहित्य, अ, कह रहे थे, उस पर इस प्रकार की मुद्रा छाप रहे थे, तब इनके मन में जो प्रतिक्रिया हुई वही इनकी जो उग्रता है उसके रूप में बाहर आ रही है। ऐसा लगा Vishnu Prabhakar जी को।
उनको लेकर घासलेटी साहित्य के विरुद्ध एक आंदोलन चला। तत्कालीन समाज की जो स्थिति थी और आर्य समाज का घोर ब्रह्मचर्य वाला जो अति संयमी आचरण तत्कालीन प्रबुद्ध मानस को ग्रसे हुए था, उसमें उग्र जैसे व्यक्तियों को कोई कैसे समझ सकता था। देखो, उस समय की परिस्थितियां ही ऐसी थी। नाइनटीन नाइन्टीज़, थर्टीज़, फोर्टीज़ में जो बात थी, उस समय आर्य समाज की जो घोर ब्रह्मचर्य वाला जो अति संयमी आचरण की उपेक्षा की जाती थी लोगों से, अति संयमी, काफ़ी सेल्फ कंट्रोल्ड, जो लोगों का जो, लोगों का जो पर्सनैलिटी है, उनकी जो स्वभाव है, उनसे ये अपेक्षा की जाती थी कि ब्रह्मचर्य जैसे हो, मतलब अश्लील वगैरह कहना उस समय मान्य नहीं था, अश्लील कहना मान्य नहीं था, अश्लील पढ़ना मान्य नहीं था, सुनना मान्य नहीं था, और ऐसे में अश्लील लिख रहे थे उग्र जी, तो बड़े उग्र रूप से उन्होंने समाज पर चोट की और, और नग्नता को कला के जीने आवरण में ढकने का प्रयत्न नहीं किया। अब देखिए Vishnu Prabhakar जी कैसे एनालाइज करते हैं, क्रिटिकल एनालिसिस कैसे करते हैं कि उग्र जी ने अगर अश्लीलता लिखा है तो वो इसलिए सामने आया कि उन्होंने उस अश्लीलता को कला के आवरण में ढकने का प्रयत्न नहीं किया। पॉलिश होकर अंदर की नग्नता को छिपाकर अगर पॉलिश्ड बातें करते तो उग्र जी की रचनाओं को भी लोग मान्यता प्रदान करते, आलोचकगण। लेकिन उग्र जी ने ऐसा नहीं किया, जो है उसे वैसे ही लिखा, अश्लील है तो अश्लील लिखा। तो इसीलिए उस समय के ब्रह्म समाजी ब्रह्मचर्य आचरण पसंद करने वाले लोगों को ये पसंद नहीं आई। बहुत वर्षों बाद चॉकलेट का फिर से प्रकाशन हुआ। चॉकलेट उग्र जी की एक कहानी संग्रह है। उन कहानियों को पढ़कर मैं उस पुराने आंदोलन से सहमत नहीं हो सका। निश्चय ही वे शिल्प की दृष्टि से सुंदर रचनाएं नहीं थी, लेकिन उनका उद्देश्य लेकिन उनका उद्देश्य अश्लीलता का प्रचार करना भी नहीं था। अब चॉकलेट कहानियों का जो संग्रह है बेचन शर्मा उग्र जी की, वो जब Vishnu Prabhakar जी ने कई साल बाद पढ़ा तब उन्हें लगा कि उसमें अश्लीलता है, लेकिन अश्लीलता का प्रचार करना उनका उद्देश्य कदापि नहीं रहा होगा, क्योंकि बातें उन्होंने ऐसे कही जिसमें अश्लीलता आ गई है, क्योंकि समाज में उस समय भी श्लील और अश्लील दोनों थे, लेकिन उनका आवरण बिना कोई आ, लेकिन उस अस, उस अश्लीलता को बिना किसी आवरण के उग्र जी ने प्रस्तुत किया। इसीलिए उनकी कहानी संग्रह चॉकलेट को घासलेटी साहित्य, अश्लील साहित्य कहा गया। लेकिन Vishnu Prabhakar जी ने जब उसे निष्पक्ष होकर पढ़ा तब उन्हें लगा कि इसमें ऐसी कोई बात नहीं उग्र जी ने नहीं कही कि अ-, अश्लीलता को बढ़ावा दिया जाए। उस पुस्तक की रिव्यू करते हुए मैंने ये दोनों बातें लिखी। न जाने उग्र जी को कैसे पता लग गया कि यह सब मैंने लिखा है। अचानक एक दिन कनॉट सर्कस में उनसे भेंट हो गई। बिना किसी भूमिका के मेरी ओर बड़ी गंभीरता से देखते हुए उन्होंने कहा, तुमने बड़ी संतुलित आलोचना की है, ठीक ही लिखा है। अब उनके चॉकलेट कहानी के बारे में जो मैंने रिव्यू लिखा उसके बारे में उनको पता लगा, उन्होंने पढ़ा और उन्होंने मुझसे कहा कि तुमने बड़ी संतुलित आलोचना की है। संतुलित आलोचना मतलब, अ, निष्पक्ष होकर आलो-, अ, क्रिटिकल एनालिसिस किया है, कोई पक्ष लेकर नहीं। तो उन्हें शायद वो ओके लगा। मैं जानता हूँ वह बहुत प्रसन्न नहीं थे, लेकिन इन शब्दों ने मेरी उस धारणा को और भी पुष्ट किया कि इस आदमी को किसी ने समझने का प्रयत्न नहीं किया और यह भी कि यह व्यक्ति समझे जाने की अपेक्षा रखता है। हर व्यक्ति रखता है, लेकिन कुछ है कि अपेक्षा पाकर, लेकिन कुछ हैं कि उपेक्षा पाकर अपेक्षा की चिंता नहीं करते। देखिए, उस समय मुझे लगा कि ये व्यक्ति जो है इसे लोगों ने समझने में गलती की या फिर समझने का प्रयत्न नहीं किया। हर व्यक्ति समझे जाने की अपेक्षा रखता है। आप और हम सभी यही चाहते हैं कि हमें लोग समझें, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि उपेक्षा पाकर समझे जाने की अपेक्षा की चिंता छोड़ देते हैं। जब कोई आपको अवॉइड करता है, उपेक्षा करता है, तो फिर आपको लगता है कि छोड़ो, कोई मुझे समझे या ना समझे। तो शायद उग्र जी के साथ भी ऐसे ही हुआ। लोगों ने उनकी इतनी उपेक्षा की, उनके लेखनी की उपेक्षा की। एक तरफ जनता उनके साहित्य को बड़े चाव से पढ़ रही थी। आप, आप देखिए नाइनटीन ट्वेंटीज़ थर्टीज़ में जब एक तरफ प्रेमचंद जी की रचनाएं काफ़ी फेमस थी, दूसरी तरफ जो अश्लील साहित्य कहे जाने वाले बेचन शर्मा उग्र जी की रचनाएं भी लोग उतने ही चाहते थे। लेकिन आलोचक वर्ग बेचन शर्मा उग्र जी की रचना को एकदम अश्लील, अब भद्दा मानते थे। तो इसी से बेचन शर्मा उग्र जी काफ़ी रुष्ट थे। एक तो जन्म से ही उनके नाम से जो बेचन शब्द जुड़ा, उससे उनको गु-, उससे उन्हें काफ़ी तकलीफ पहुंचती थी, और दूसरी उनके साहित्य को इस प्रकार उपेक्षा की दृष्टि से आलोचकों द्वारा देखा जाना।
लेकिन कुछ है कि उपेक्षा पाकर अपेक्षा की चिंता नहीं करते, और कुछ होते हैं कि उनके भीतर तीव्र प्रतिक्रिया होती है। तीव्र प्रतिक्रिया सदा तोड़ती है। देखिए, यहाँ उग्र जी के अंदर भी तीव्र प्रतिक्रिया हुई। उनकी उपेक्षा की जा रही थी तो उनके अंदर तीव्र प्रतिक्रिया होने लगी, रिएक्शन होने लगा और वो नपुंसक क्रोध के समान बाहर झलकता था, क्योंकि हमेशा तीव्र प्रतिक्रिया तोड़ती है। आदमी के व्यक्ति को तोड़ने में ही ये जो तीव्र प्रतिक्रिया है, आपके अंदर अगर आक्रोश है, किसी के प्रति गुस्सा है, तो वो गाली के रूप में बाहर आएगा। आप इतने फ्रस्ट्रेटेड होंगे कि सभी जगह आपका फ्रस्ट्रेशन झलकेगा। वही उग्र जी के साथ भी हुआ, ऐसा Vishnu Prabhakar जी को लगा। उग्र जी की व्यंग्य करने की क्षमता और उनकी अनोखी शैली के विवेचन का यह अवसर नहीं है। मेरा ध्यान उनके व्यक्तित्व पर ही जाता है। उनकी भाषा को न सह पाकर भी उनके उग्र अहम और गतिमय व्यक्तित्व ने सदा मुझे प्रभावित किया। आगे आगे देखते हैं Vishnu Prabhakar जी Pandey Bechan Sharma Ugra जी के व्यक्तित्व के किन किन उग्र पहलुओं को हमारे सामने उजागर करते हैं। उग्र जी की व्यंग करने की क्षमता और उनकी अनोखी शैली के विवेचन का यह अवसर नहीं है। क्यों? क्योंकि कल ही उनकी मृत्यु हुई है और मृत्यु होने के पश्चात ही Vishnu Prabhakar जी ने ये लेख लिखा है। तो आज उग्र जी की व्यंग्य करने की क्षमता या फिर उनकी अनोखी शैली, लिखने का जो स्टाइल है, उस पर विवेचन करना उनका उद्देश्य नहीं है। मेरा ध्यान उनके व्यक्तित्व पर ही जाता है। उनकी भाषा को न सह पाकर भी उनके उग्र अहम और गतिमय व्यक्तित्व ने सदा मुझे प्रभावित किया। मैं उनकी भाषा से कभी सहमत नहीं हुआ, लेकिन फिर भी उनके उग्र अहम और उनकी गतिमय व्यक्तित्व, उनकी पर्सनैलिटी काफ़ी गतिमय थी। उनकी उग्र अहम, अहम भावना वो भी काफ़ी उग्र थी। इन दोनों ने सदा मुझे प्रभावित किया। नवंबर 1949 में मैं मिर्ज़ापुर गया था। उन दिनों उग्र जी वहीं रहते थे। अपने अग्रज के साथ मैं उनसे मिलने पहुंचा। 9 वर्ष बाद मैं उनसे मिल रहा था। तब का वह मिलना भी क्षणिक ही था, लेकिन वह तुरंत ही पहचान गए और बड़े स्नेह के साथ स्वागत किया। बैठने के लिए कुर्सियां उठाकर लाए। अब देखिए, 9 साल बाद मेरी मुलाकात उनसे 1949 में, 1949 में मिर्ज़ापुर में हुआ। तो 9 साल बाद उनसे मुलाकात हो रही थी। वो मुलाकात भी क्षणिक ही थी, थोड़े समय के लिए ही थी, लेकिन वह तुरंत ही पहचान गए और बड़े स्नेह के साथ उन्होंने मेरा स्वागत किया।
बैठने के लिए कुर्सियाँ लाए, खूब संस्मरण सुनाए, बहुत सारी कथाएँ सुनाई, भोजन के लिए निमंत्रण दिया। कहा, मैं तुम्हें पकवान नहीं खिला सकता, प्रेम के साथ ज्वार बाजरे की रोटी खानी है तो स्वागत है। देखिए, उनकी स्टाइल ही ऐसी है, मैं तुम्हें पकवान नहीं खिला सकता, प्रेम के साथ अगर ज्वार बाजरे की रोटी खानी है तो स्वागत है। उनका वह स्नेह भरा निमंत्रण स्वीकार करके हमें खुशी होती, लेकिन चूंकि हमें आगे जाना था इसलिए इस सौभाग्य से वंचित रह गए। पर बातों में बड़ा आनंद आया। हम उस समय उनके उस निमंत्रण को, भोजन खाने के निमंत्रण को स्वीकार नहीं कर पाए क्योंकि क-, हमें कहीं और भी जाना था। लेकिन स्वीकार करने पर हमें काफ़ी खुशी होती क्योंकि एक ऐसे व्यक्ति ने हमें भोजन पर बुलाया है जो अक्सर गालियाँ बकता है, जो अक्सर बेमतलब गुस्सा होता है, और उसी व्यक्ति ने आज बड़े प्रेम से भोजन के लिए बुलाया। लेकिन चूंकि हमें आगे जाना था इसलिए इस सौभाग्य से वंचित रह गए। ये हमारा सौभाग्य ही था कि उन्होंने हमें कम से कम निमंत्रण तो दिया। पर बातों में बड़ा आनंद आया। तत्कालीन साहित्य के तथाकथित नेताओं को लेकर उन्होंने जो कुछ भी कहा वह रंच मात्र भी अनर्गल नहीं था। उस समय के तत्कालीन नेताओं के बारे में, पॉलिटिशियंस के बारे में उस समय उग्र जी ने जो बातें की वो एकदम सटीक था, मतलब कि जो कुछ उन्होंने कहा एकदम सत्य ही था। मुझे ऐसा लगा जैसे वे अब कुछ गंभीर हो गए हैं, जैसे बुद्धि को कुछ स्थायित्व तो मिल गया है, गालियां भी कुछ कम हो गई हैं। देखिए, नौ साल बाद जब उनसे मुलाकात हुई तब मुझे ऐसा लगा जैसे वे कुछ गंभीर हो गए हैं। नौ साल बाद मिलने पर जैसे उनकी बुद्धि को कुछ स्थायित्व तो मिल गया है, गालियां भी कुछ कम हो गई हैं, कहीं थक तो नहीं गए। तब मुझे लगा कहीं वो थक तो नहीं गए, ये आदमी तो बिन बात गालियां देता था, साहित्य काफ़ी अच्छी तरह से लिखता था, लेकिन बात करते वक्त बिना कोई वजह की गालियां बकता था, लेकिन आजकल थोड़ा गंभीर दिख रहा है, गालियां भी कम हो गई। लेकिन सिने जीवन के संस्मरण सुनाते हुए जब उन्होंने प्रसिद्ध अभिनेत्री श्रीमती दुर्गा खोटे की चर्चा की और बताया कि उसने एक दिन मुझसे सेट पर ही एक संबोधन बदलने के लिए कहा। वह चाहती थी कि अमुक व्यक्ति को उससे प्रिय न कहलवाया जाए, लेकिन फिल्म इंडस्ट्री में उनका जो अनुभव था बेचन शर्मा उग्र जी का, उस पर जब बातें हुई तो वो काफ़ी उग्र हो गए, अपना उग्र स्वभाव वे लेने लगे। खास करके जब उस समय की प्रसिद्ध सिनेमा आर्टिस्ट अभिनेत्री श्रीमती दुर्गा खोटे की चर्चा चल रही थी, तब उग्र जी ने कहा कि एक डायलॉग कुछ ऐसा था जो दुर्गा खोटे जी ने बदलने को कहा। स्क्रिप्ट राइटर के बतौर उग्र जी को डायलॉग बदलने की सलाह दी अभिनेत्री ने। क्यों? क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि कोई और एक्टर उससे ज़्यादा फेमस बने। तब उसे इतना गुस्सा आया। उस समय उग्र जी अपनी चिरपरिचित आवरणहीन उग्र भाषा का प्रयोग करने लगे। उस बारे में जब वो बात कर रहे थे फिल्म इंडस्ट्री से संबंधित, दुर्गा खोटे से संबंधित, तब वो इतने उग्र हो गए, गालियाँ आने लगी, गुस्सा आने लगा, अपना उग्र स्वभाव बाहर निकालने लगे। थोड़े समय पहले मुझे लगा था कि नौ साल बाद उनके स्वभाव में कुछ परिवर्तन आया है, लेकिन नहीं, जब विषय सिनेमा इंडस्ट्री पर आया तो वे काफ़ी उत्तेजित हो गए। उन्होंने अपने चिरपरिचित आवरणहीन उग्र भाषा, आवरणहीन मतलब कोई आवरण के बिना, कोई पॉलिशिंग वगैरह नहीं है, जो जो कहना है उसी तरह कह दिया, खरा खोटा कह दिया। श्रीमती दुर्गा खोटे और अपने लिए उन्होंने न संज्ञा का प्रयोग किया न सर्वनाम का, विशुद्ध पुल्लिंग और स्त्रीलिंग पर आ गए। मतलब कि कोई आदर देखकर दुर्गा खोटे का नाम संबोधन नहीं किया, अपने लिए, स्वयं अपने लिए और दुर्गा खोटे के लिए विशुद्ध पुल्लिंग और स्त्रीलिंग पर आ गए। एकदम से गुस्सा आ गया उनको और उस बात को याद करते ही, दुर्गा खोटे की जो रिक्वेस्ट था उसे याद करते ही वे पुल्लिंग और स्त्रीलिंग पर आ गए, तू तू मैं मैं आ गए, मतलब कि गालियाँ बकने लगे उसके बारे में। मैं तब तक आर्य समाज के अति संयमी प्रभाव से काफ़ी मुक्त हो चुका था, लेकिन फिर भी अग्रज की उपस्थिति में एक और अग्रज के मुख से इस प्रकार की भाषा सुनकर सक पका गया। लेकिन उग्र यह भाषा न बोलें तो उन्हें पहचाने कौन। देखिए, मुझे नौ साल बाद जब उनसे मुलाकात हुई, कुछ क्षण के लिए तो मुझे लगा कि उनके स्वभाव में, उनकी जो बोलने की, उनके जो बोलने का तरीका है उसमें कुछ बदलाव आया है, लेकिन जैसे ही दुर्गा खोटे की बात चली तो वे काफ़ी उग्र हो गए। तब मुझे लगा कि अगर उग्र यह भाषा न बोलें तो उन्हें पहचानेगा कौन, वे पहचाने ही जाते हैं उनके इसी उग्र शैली के कारण। तो Vishnu Prabhakar जी कहते हैं, नौ साल बाद जब मैं उनसे मिला तब मैं भी मेरे जो आर्य समाजी जो मेरा व्यक्तित्व था उसमें भी थोड़ा बदलाव आया। अति संयमी, अति संयमी तो मैं नहीं रहा, मतलब कि काफ़ी सेल्फ कंट्रोल, काफ़ी सेल्फ डिसिप्लिन्ड आर्य समाजी मैं नहीं था उस समय। नौ साल पहले जब उनसे मुलाकात हुई तो मैं काफ़ी जेंटलमैन टाइप था। मैं इस इस प्रकार की भाषा, गालियाँ सह ही नहीं पाता था। लेकिन नौ साल बाद मेरे कैरेक्टर में भी थोड़ा बदलाव आया। मैं आर्य समाज के अति संयमी प्रभाव से थोड़ा मुक्त भी हुआ और अग्रज की उपस्थिति में, अग्रज मीन्स कोई सीनियर, कोई अपने से बड़ा, चाहे उम्र में हो या फिर पद में हो, जो अग्रज की उपस्थिति में एक और अग्रज के मुख से इस प्रकार की भाषा सुनकर अच्छा नहीं लगता है। कोई अपने से छोटा हो और उसकी अकल फिरी हो, वो कुछ कह दे तो हम सह लेते हैं, लेकिन अपने अग्रज जो अपने बुजुर्ग हैं वो जब ऐसा कहते हैं तो थोड़ा थोड़ा दुख लगता है। कई वर्ष बाद ये दिल्ली आकर रहने लगे, तब उनसे बहुत मिलना होता था। कनॉट सर्कस के बरामदों में बहुत बार उनके साथ सैर की है। मित्रों और अग्रजों के प्रति उनके आक्रोश को भद्दी भद्दी गालियों में बहते हुए देखा है। मुझे देखते ही वह छींटाकशी करने से नहीं चूकते। अब कई कई वर्ष बाद दिल्ली में आकर रहे उग्र जी, तब उनसे बहुत मिलना होता था। कनॉट सर्कस के बरामदों में बहुत बार उनके साथ सैर भी की। मैंने कई बार देखा मित्रों और अग्रजों के प्रति उनके आक्रोश जो भद्दी भद्दी गालियों में बहते थे, भद्दी भद्दी गालियाँ देते थे अपने से सीनियर्स को, अपने मित्रों को। मुझे देखते ही वह छींटाकशी करने से नहीं चूकते थे। जैसे एक दिन बोले, क्या यह छिले हुए आलू जैसा चिकना चिकना मुंह लिए हुए घूम रहे हो? मतलब Vishnu Prabhakar जी के मुंह के बारे में छींटाकशी करते हैं, टिप्पणी करते हैं कि क्या ऐसा छिले हुए आलू की तरह चिकना चिकना मुंह लिए घूम रहे हो। उनकी, उनके मुंह के बारे में, उनके फेस के बारे में इस प्रकार कहते हैं। उनकी भाषा की शैली देखो, क्या यह छिले हुए आलू जैसा चिकना चिकना मुंह लिए हुए घूम रहे हो। एक बार तो मुझसे इतने अप्रसन्न हुए कि तीव्र भर्त्सना का पत्र लिख भेजा। देखिए, मुझे एक बार तो मुझे उन्होंने एक तीव्र गुस्से में आकर एक पत्र लिख डाला। वो क्या था, 1957 में भारत के प्रथम स्वाधीनता संग्राम की शताब्दी मनाई गई थी। उस अवसर पर आकाशवाणी से अनेक रूपक प्रसारित हुए थे। सबसे पहला रूपक मैंने ही लिखा था। उसका बहुत सीमित क्षेत्र था, मुझे उसकी पृष्ठभूमि पर प्रकाश डालना था। तो 1957 में इंडिया का फर्स्ट इंडिपेंडेंस का जो एनिवर्सरी था, तो उसमें आकाशवाणी में एक छोटा सा रूपक, एक ड्रामा टाइप देना था और वो दिया था Vishnu Prabhakar जी ने। मुझे उसकी पृष्ठभूमि पर प्रकाश डालना था। इंडिपेंडेंस स्ट्रगल की जो पृष्ठभूमि है उस पर प्रकाश डालने का दायित्व Vishnu Prabhakar पर था। सामग्री बहुत कम उपलब्ध थी और फिर वह एक डॉक्यूमेंट्री रूपक ही था, एक डॉक्यूमेंट्री टाइप था। संयोगवश वह साप्ताहिक हिंदुस्तान में भी छपा। तो संयोगवश कोइंसिडेंटली वो साप्ताहिक हिंदुस्तान नामक एक काफ़ी फेमस पत्रिका थी, एक जर्नल थी, मैगज़ीन, उसमें भी वो रूपक छपा मेरा। उग्र जी ने उसे पढ़ते ही तुरंत मुझे वह भयानक पत्र लिखा। और जैसे ही उग्र जी ने उस जर्नल में मेरा वो वाला पढ़ा रूपक, उन्होंने मुझे भयानक पत्र लिखा। साथ ही साथ संपादक को भी खरी खोटी सुनाई। उस पत्रिका के संपादक को भी उन्होंने खरी खोटी सुनाई। उस पत्र का संबोधन इस प्रकार था। उग्र जी ने जो पत्र लिखा उसका जो संबोधन था वो इस प्रकार था, देखो जी महाशय Vishnu Prabhakar, और अपने हस्ताक्षर इस प्रकार किए थे, वही उग्र चवन्निया पाठक। गुस्से में आकर उन्होंने मेरे उस आर्टिकल पर काफ़ी कुछ लिखा उस खत में, देखो जी महाशय Vishnu Prabhakar, मतलब कि व्यंग्यात्मक रूप से मेरा मजाक उड़ाकर उन्होंने लिखा, मुझ पर गुस्सा आकर लिखा और अंत में लिखा वही उग्र चवन्निया पाठक। चवन्निया मतलब जिसका चवन्नी के जैसे ही जिसकी कीमत हो, बहुत कम कीमत। वही मैं तो एक मामूली सा पाठक हूँ, फिर भी मैं अपनी राय तुम्हारे उस आर्टिकल के बारे में देना चाहता हूँ। ऐसे करके उन्होंने एक लंबा सा पत्र लिखा। पते में मेरे नाम के साथ एक श्री के स्थान पर दस बार श्री लिखा था और उन्हें इतना गुस्सा आया था। वो भी उनका एक व्यंग्यात्मक शैली था। लेटर लिखा, श्री श्री Vishnu Prabhakar लिखने के बजाय उन्होंने दस बार श्री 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 लिखा। मैं जानता था कि वह साप्ताहिक हिंदुस्तान के संपादक श्री बांके बिहारी भटनागर से अप्रसन्न हैं। शायद मेरे द्वारा की गई चॉकलेट की आलोचना से भी वह अप्रसन्न हुए हों। अन्यथा रेडियो के आदेश पर लिखा गया वह रूपक इस योग्य नहीं था कि उसकी चर्चा की जाती। अब मुझे लगा, मैंने उनकी जो कहानियाँ हैं, जो चॉकलेट हैं, उस पर जो क्रिटिकल एनालिसिस मैंने लिखा है, उस पर भी वो प्रसन्न नहीं होंगे और शायद मेरा ये जो रूपक है जो साप्ताहिक हिंदुस्तान जर्नल में आया, उसके प्रति भी उन्हें अरुचि होगी, इसलिए उन्होंने ऐसा खत लिखा। फिर भी मैंने अपनी स्थिति स्पष्ट करते हुए उन्हें पत्र लिखा, परंतु न तो उन्होंने उसका कोई उत्तर दिया, न मिलने पर इस बात की चर्चा की। उसी तरह मुक्त भाव से मिलते रहे। अब देखिए, साहित्यकार होने के नाते हमारी मुलाकात निरंतर होती रहती थी। अगर मेरी कुछ बातें उन्हें पसंद ना आती तो वो खत लिखते थे गुस्से में, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि हमारे बीच कोई दुश्मनी थी। हम मिलते रहते थे उसी तरह मुक्त भाव से। एक बार मैंने उनसे कहा, उग्र जी कृपया आप एक बार मेरे गरीब खाने पर भोजन करने पधारिए। तो एक बार मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया कि हमारे घर में भोजन करने के लिए पधारिए।
तब वह पान की दुकान पर पान खा रहे थे। एक पान मेरी ओर भी बढ़ाया, बोले सोच लिया है। तो उस समय वो पान की दुकान पर पान खा रहे थे जब मैंने उन्हें इनवाइट किया, तो एक पान मेरी ओर बढ़ाया और उन्होंने कहा चलो सोच लिया। मैंने कहा इसमें सोचने की क्या बात है, आप अग्रज हैं, आपको आना चाहिए। मैंने कहा भाई मैंने एक जस्ट खाना खाने का इनविटेशन दिया है, इसमें सोचने की क्या बात है, आपको आना चाहिए, आप हमारे सीनियर हैं, बुजुर्ग हैं। वह मुस्कुराए, केवल इतना ही कहा, ठीक है, अच्छा। मुस्कुराते हुए उन्होंने कहा चलो अच्छा मैं आता हूँ। लेकिन सहसा दूसरे व्यक्ति की ओर देखकर उन्होंने कहा हमें बहुत से लोग बुलाते हुए डरते हैं। अब पान की दुकान में ही कोई और व्यक्ति भी उनका परिचित खड़ा था। उन्हें देखकर मुझे सुनाते हुए उन्होंने कहा कि हमें बहुत से लोग बुलाते हुए डरते हैं। उस व्यक्ति ने पूछा क्यों, भला क्यों डरते हैं? तलखी से बोले सालों के घर में जवान लड़कियां बहुएं जो होती हैं। झट से उग्र ने जवाब दिया कि उनके घर में जवान लड़कियां और बहुएं होती हैं, तो इसीलिए मुझे घर बुलाने से डरते हैं। ऐसे थे उग्र जी, अपने ऊपर भी व्यंग्य करते थे। मतलब कि इनकी जो रचनाएं हैं उसमें काफ़ी मात्रा में अश्लीलता होती थी। तो ऐसे अश्लील लिखने वाले एक आदमी को कोई घर भला कैसे बुलाए, क्योंकि घर में औरतें स्त्रियां हैं। तो उग्र जी को ये भी पता था कि मैं ऐसा लिखता हूँ, मैं, लेकिन उग्र जी कहते हैं मैं जो लिखता हूँ वो सच लिखता हूँ, जो समाज में हो रहा है वही लिख रहा हूँ। लेकिन इसी सच्चाई के कारण, इतने नंगे तरीके से लिखने के कारण लोग उन्हें घर में बुलाने से भी डरते हैं। मैं स्वीकार करूँगा कि मुझे यह सब अच्छा नहीं लगा, लेकिन उग्र जी तो उग्र जी थे। उनको अप्रतिभ होते हुए मैंने एक ही बार देखा। मुझे उनका उस समय का वो डायलॉग बिल्कुल पसंद नहीं आया, लेकिन क्या करें, उग्र जी तो उग्र जी हैं। बस एक बार उग्र जी को अप्रतिभ होते हुए मैंने देखा है। मतलब कि अक्सर ऐसा होता था कि उग्र अपनी भाषा में, उग्र शैली में दूसरों को एकदम से हताश कर देते थे, लेकिन एक बार मैंने ऐसा पाया जहां खुद उग्र जी एकदम से बेजुबान हो गए। आकाशवाणी पर कवि सम्मेलन था। दिल्ली के सभी प्रमुख साहित्यकार निमंत्रित थे। उग्र जी थे, दद्दा मैथिली शरण गुप्त भी थे। सम्मेलन समाप्त होने पर अपने स्वभाव के अनुसार दद्दा सबसे मिलते घूम रहे थे। मैंने कहा दद्दा उग्र जी भी आए हैं। तो एक बार यूँ हुआ कि दिल्ली में एक आकाशवाणी का कवि सम्मेलन था, उसमें सभी प्रमुख कवि आए हुए थे और आपको पता है मैथिली शरण गुप्त काफ़ी फेमस राष्ट्रकवि के नाम से जाने जाते हैं और वो आए थे। तो मैंने कहा दद्दा जी से, मैथिली शरण गुप्त जी से कि देखो उग्र जी भी आए हैं।
और दद्दा क्या कर रहे थे? सभी से मिलते मिलते घूम रहे थे अपने स्वभाव अनुसार। दद्दा तुरंत यह कहते हुए कहाँ है, उनकी ओर लपके और उन्हें सामने पाकर बड़े स्नेह से उनसे बातें करने लगे। कुशल समाचार पूछा और बोले, कभी गरीब खाने पर जूठन गिराने आइए ना। और दद्दा ने उन्हें इनवाइट किया उग्र जी को कि हमारे गरीब खाने में भी कभी भोजन करने आइए ना। उग्र जी ने क्या जवाब दिया था ठीक शब्द याद नहीं है, निश्चय ही यह संयत उत्तर था। और उग्र जी ने शायद अपने स्वभाव के मुताबिक कुछ ऐसा जवाब दिया कि मैथिली शरण गुप्त जी दद्दा जी को काफ़ी बुरा लगा और उन्होंने काफ़ी संयमित होकर जाते जाते कहते गए और वे चलते चलते जाते जाते कहते गए, महाराज जी आपने अपनी प्रतिभा का बड़ा दुरुपयोग किया है। कितने संयत भाषा में, कितने सेल्फ कंट्रोल्ड होकर मैथिली शरण गुप्त जी ने ये मैसेज जाते जाते उग्र जी को दे दिया कि तुम काफ़ी प्रतिभाशाली हो भाई, लेकिन तुमने अपने प्रतिभा का बड़ा दुरुपयोग किया है, भाषा का काफ़ी बड़ा दुरुपयोग तुमने किया है। उग्र जी हतप्रभ से देखते ही रह गए। अब उग्र जी के पास इसका कोई आंसर ही नहीं था, ठगे से रह गए और दद्दा आगे बढ़ गए। यद्यपि इस स्पष्टता के पीछे स्नेह ही था, फिर भी इसके दंश में कचोट तो था ही, पर उग्र जी एक शब्द नहीं बोले। अब मैथिली शरण गुप्त जी काफ़ी आदरणीय व्यक्ति थे, कवि थे, सीनियर थे और सभी उन्हें बहुत मानते थे। और गुप्त जी ने जाते जाते यूँ कह दिया, महाराज जी आपने अपने प्रतिभा का बड़ा दुरुपयोग किया है। अक्सर क्या होता है, प्रतिभा का सदुपयोग किया जाना चाहिए, लेकिन आपने दुरुपयोग किया है। वे कहते कहते चले गए, लेकिन उग्र जी एकदम से स्तब्ध रह गए। अंतिम बार मैं उनसे जयपुर में मिला था, तब उन्हें पहली बार दिल का दौरा पड़ा था। एक छोटे से कमरे में वे लेटे थे, आसपास कई मित्र थे। उन्हें देखकर यही लगता था कि वह अस्वस्थ हैं। अब अंतिम बार मैं उनसे जयपुर में मिला, तब उन्हें पहली बार हार्ट अटैक हुआ था। एक छोटे से कमरे में लेटे थे, आसपास कई मित्र थे। उन्हें देखकर यही लगता था कि वह अस्वस्थ हैं। वैसा ही जीवन, वही मुक्तता। मुझे देखकर वह उठ बैठे और काफ़ी देर तक बड़े स्नेह से बातें करते रहे। स्नेह उनमें निश्चय ही था, परंतु उनका व्यंग्य विद्रूप वाला रूप इतना उभर कर सामने आता था कि शेष सब कुछ उसमें छिप कर रह जाता था। इस संस्मरण में Vishnu Prabhakar यही हाईलाइट करना चाहते हैं कि उग्र जी काफ़ी उग्र, व्यंग्यात्मक, अश्लील तरीके से गालियाँ देते हैं, लेकिन उनके अंदर स्नेह की भावना काफ़ी मात्रा में है। लेकिन होता यह है कि व्यंग्य वाला रूप, उनका विद्रूप वाला रूप इतना उभर कर सामने आता है कि उनका स्नेहिल रूप एकदम से दिखता ही नहीं है।
उनके साहित्य की शक्ति बेशक व्यंग्य पर आधारित थी, लेकिन उनमें और भी गुण थे। वह तीव्र समाज सुधारक और खरे देशभक्त थे। अब ये देखो, उग्र जी तीव्र समाज सुधारक थे, देशभक्त थे, लेकिन इतना सब होते हुए भी उनका जो अश्लील रूप है, वो क्या लिखते हैं, कैसे लिखते हैं, कैसे गालियाँ देते हैं, वो उनके व्यक्तित्व का वो पक्ष इतना उभर कर सामने रहता है कि उनके अच्छे गुण को कोई देखता ही नहीं। विस्तार के बावजूद शैलीकार के रूप में सदा जीवित रहेंगे। चंद हसीनों के खतूत, महात्मा ईसा, ये सब, अ, ये सब उग्र जी की फेमस रचनाएं हैं। चंद हसीनों के खतूत, महात्मा ईसा, बुधवा की बेटी और अपनी खबर, उनकी जो आत्मकथा है, जैसे उनकी रचनाएं उनकी प्रतिभा का जयघोष करती रहेंगी। उसकी माँ जैसी उनकी जो कहानी है, उनके उस रूप को उजागर करती है जिसकी ओर हमारा ध्यान नहीं गया। ये सब श्रेष्ठ रचनाएं हैं, लेकिन इस व्यक्ति की गालियों के कारण, इस व्यक्ति की अश्लीलता के कारण आलोचक वर्ग ने इस एक व्यक्ति को इतना साइडलाइन कर लिया कि साहित्य में, हिंदी साहित्य में जो स्थान बेचन शर्मा उग्र को मिलना चाहिए था वो नहीं मिला। इस बात पर कई विद्वानों ने कई राय व्यक्त की है कि बेचन शर्मा उग्र जैसे व्यक्तित्व को जो स्थान मिलना चाहिए था वो वास्तव में नहीं मिला। वस्तुतः उनका व्यक्तित्व अद्भुत मनोग्रंथियों का समूह था। उन्होंने जिस स्नेह समादर की अपेक्षा की वह उन्हें न तो जीवन में मिला न साहित्य में। न उन्हें जीवन में स्नेह मिला न साहित्य में। जीवन में कैसे स्नेह मिलता जब उनकी खुद की माँ ने लाचार होकर उन्हें बचपन में बेच दिया था। तो ऐसे एक बालक को जीवन में स्नेह कैसे मिल सकता है। वह जीवन भर अविवाहित रहे पर उस स्थिति को सह नहीं पाए। वो जीवन भर अविवाहित रहे, लेकिन शायद उसे वो पसंद न था अविवाहित रहना, लेकिन रहना पड़ा अविवाहित। लेकिन उन्हें उस स्थिति को, लेकिन उस अविवाहित रहने की स्थिति को, अविवाहित रहना मतलब अकेले हो जाना जीवन में, तो वो सह नहीं पाए। वह उन आक्रमणों की उपेक्षा भी नहीं कर सके जो उन पर हुए। उन पर कई तरह से आक्रमण हुए, उनकी शैली को लेकर, उनकी अश्लीलता को लेकर, उनके साहित्य को घासलेटी साहित्य, अश्लील साहित्य नाम दिया गया। अंतर में टूट जाने पर भी अपनी उपस्थिति का अनुभव कराने का कोई अवसर नहीं चूके। दे-, देखिए, इसी लेख में Vishnu Prabhakar जी ने ये भी कहा है, हाँ, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उपेक्षा पाकर अपेक्षा की चिंता नहीं करते। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जब उनकी उपेक्षा की जाती है, उन्हें नेग्लेक्ट किया जाता है, तो वे इस उपेक्षा को पाकर अपेक्षा की चिंता नहीं रखते, फिर वो छोड़ देते हैं, चलो मुझे कोई नहीं मानता तो रहने दो। लेकिन उग्र जी ऐसे नहीं थे। उनकी उपेक्षा समाज ने की, उनकी उपेक्षा सा-, साहित्य के पारखियों ने की, उनकी उपेक्षा आलोचकों ने की, लेकिन उग्र जी माने नहीं। अंतिम दिन तक वो यही कोशिश करते रहे कि उनका जो अस्तित्व है वो लोग जाने, उनका साहित्य में जो स्थान है, जो हक मिलना चाहिए वो मिले, उसके लिए वो निरंतर लड़ते रहे। और उनकी इस गाली देने के व्यक्तित्व के पीछे शायद यही रहा होगा, वे अंदर से टूटे हुए व्यक्ति थे। वो जीवन में स्नेह नहीं मिला उन्हें, न साहित्य में स्थान मिला। अंतर में टूट जाने पर भी अपनी उपस्थिति का अनुभव कराने का कोई अवसर नहीं चूके। इसीलिए उनका व्यंग्य दंश अत्यंत विषैला और किसी सीमा तक दिशाहीन भी हो उठता था। उनका व्यंग्य दंश इसी कारण काफ़ी पॉइजनस था, उनकी भाषा में काफ़ी पॉइजन था। साहित्य में भी जब आता था और जब आम तौर से जब वो बात करते थे तो काफ़ी गालियाँ और काफ़ी पॉइजनस भाषा का उपयोग करते थे, शायद इसलिए कि वो अंदर से टूटा हुआ व्यक्ति था और किसी सीमा तक वो दिशाहीन भी था उसका साहित्य। लेकिन जैसे झाग के नीचे शुद्ध सलिल बहता है, उसी तरह उनके इस अनगढ़ अनियंत्रित जीवन के पीछे एक सशक्त लेखक, एक देशभक्त और एक स्नेही मनुष्य का हृदय भी छलकता था। देखिए, जैसे झाग के नीचे, झाग होता है ना, जो फोम होता है, उसके नीचे शुद्ध सलिल बहता है, शुद्ध पानी बहता है। ऊपर से लहरों के कारण ऐसा लगता है कि कोई फॉर्म क्रिएट हो गया है, लेकिन नीचे शुद्ध जल होता है। ठीक उसी प्रकार उनके अनगढ़ अनियंत्रित जीवन के पीछे एक सशक्त लेखक, एक देशभक्त और एक स्नेही मनुष्य का हृदय भी छलकता था। उन्होंने नए सिरे से फिर लेखनी उठाई थी, पर कल भगवान अचानक ही उन्हें हमारे बीच से उठा ले गए, लेकिन साहित्य के इतिहास में वे सदा जीवित रहेंगे। कल उनकी मृत्यु हो गई, भगवान ने उन्हें हमारे बीच से उठा लिया, लेकिन साहित्य के इतिहास में वे सदा जीवित रहेंगे, चाहे अपने घासलेटी साहित्य के कारण ही क्यों ना हो, चाहे अपने विषैले भाषा के कारण ही क्यों ना हो, लेकिन उग्र जी अपनी उग्र स्वभाव के कारण ज़रूर जीवित रहेंगे। और Vishnu Prabhakar जी ये भी कहते हैं कि उनका व्यक्तित्व काफ़ी स्नेहिल था, लेकिन उनकी विषैली भाषा के कारण लोग शायद उसे समझ नहीं पाए और व्यक्ति टूटा हुआ व्यक्ति था, आजीवन अविवाहित रहा और वो सह नहीं सके अकेलापन। बचपना में जो प्यार मिलना था वो नहीं मिला और साहित्य में जो स्थान मिलना था वो नहीं मिला, ऊपर से कीचड़ उछाला गया उन पर। तो इसीलिए व्यक्ति अपना क्रोध, आक्रोश अपने साहित्य में दिखाता रहा, अपने जीवन में दिखाता रहा। लेकिन Vishnu Prabhakar जी कहते हैं कि सच तो यह है कि वो हमारे बीच नहीं रहे, लेकिन साहित्य के इतिहास में Bechan Sharma Ugra हमेशा जीवित रहेंगे। Pandey Bechan Sharma Ugra पर ये जो संस्मरणात्मक लेख है, इसे Bangalore Central University के सैयद सबा के आग्रह के मुताबिक अपलोड किया गया है। So this one is dedicated to Syed Saba. दूर दराज से जब ऐसे रिक्वेस्ट आते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है। So best of luck for your exams. Bye.